बड़े कबर महराश्ट विधान सबा चुनावने लानांकन के बाद मानकुर्द शिवाजी नगर सीट पर महायुती में घमासान देखने को मिल रहा है नरसल इस सीट पर महायुती की तरफ से शिंदे गुट के सुरेश पार्टल को उमीदवार बना गया था लेकिन आखरी वक्त में अनसीपी के अजीद गुट ने पूर्व मंत्री नवाब मलिक को अपना प्रत्याशी घोशित कर दिया जिसको लेकर अब बीज़पी और शिंदे गुट में नराज़गी देखने को मिल रही है बड़ी बात यह है कि बीज़पी पहले ही नवाब मलिक को टिकट देने का विरोध करज रही थी महायुती में सीट श्यर्णिंग के बाद ये सीट शिंदे गुट के खाते में गई थी बावजूद इस सीट पर अजीद गुट ने नवाब मलिक को प्रतियाशी बनाया है जिस पर मुंबाई बीज़पी के अध्यक्ष आशीर शिलार ने नाज़गी जाहिद की आशीर शिलार ने कहा कि बीज़पी किसी भी कीमत पर नवाब मलिक का प्रचार नहीं करेगी इस पूरे मामले पर न्यूज एटीन इंडिया ने नवाब मलिक से बादशीत की उनका क्या कहना है ये आपको सुनवाते हैं अब इसको लेकर महायूती में ही काफी ज़्यादा विवात खड़ा हो गया है बीजेपी का साफतर पर कहना है कि वह किसी भी हाल में नवाब मलिक के लिए प्रचार नहीं करेंगे अब शीव से नहीं अपना मामला मैं अजीद पवर जी के साथ में हूँ उन्होंने मुझे चुनाव लड़ने का मौका दिया मैं आजीद पवर जी का अभारी हूँ अब शीव से नहीं अपना उमेदवार महा पर परचा भरवाया है बीटी के सीट पर भरवाया है बीजेपी बोड़ रही है कि हम शीव सेना का परचार करेंगे बीजेपी के विधान सभा की अध्यष ने मेरे बीटी के सामने रिबिलियन कैंडियेट के हैसे से बराया है सवाल ये है कौन विरोध कर रहा है कौन समर्थन कर रहा है ये सवाल नहीं है जनता किसके समर्थन में सवाल इसका है जनता का समर्थन भरपूर हमारे साथ है विपक्ष आधिक ठाक्री भी सवाल खड़े कर रहे हैं इन बीजेपी इजिस्ते की लैंग्विज यूज कर रहे हैं कि दाओ दिभाहम के साथ आपकी कनेक्शन है हम दाओ के साथ जो रहेगा उसको सपोर्ट नहीं करेंगे हम प्रचार भी नहीं करेंगे तो जनता जानना चा किसी के संबन हो जाते हैं इस तरह से मामला बना है मामला न्याय प्रविश्ट है जिस दिन नतीजा आएगा थैसला आएगा लोग मूँ के बज गिर जाएंगे जिन लोगों ने आरुप लगाया और जिन लोगों इस तरह की चीजे कई है आज भी हम लोग पूरी तरह से रा सारे आरोप बे बुनियाद हैं और बे बुनियाद आरोपों पे हम कोई किसी के बैयन से ढरते नहीं लोगों का बैयन देना देते रहें और निशीत रूप से अजीद पवार जी ने मुझे उमिद्बार बनाया मेरे साथ पूरी ताकत से संकट से समय में भी खड़े रहे हैं आज भी खड़े हैं टिकेट भी दिया है मैं उनका आभारी हूँ मैं चुनाओ जीतूंगा चाहे जो मेरे विरुट कर लें अपर यह सबसे सवाल खड़ा है कि जब आपको टिकेट देने की बात हो रही थी तो क्या यह महायूति में अजी दादा पवार ने डिसकस किया था और बेटी लड़ेगी अनुस्यक्ति नगर से तो कोई कहे कि हम पता नहीं था जब सीट आजेट्समें हुआ तो उन लोगों ने तो सीट छोड़ दी क्योंकि नब्य हजार का डेफिशिट वहा है इसलिए छोड़ी गई कि यह सीट तो सबसे वस सीट महारास्ट में आई नह सकते अब मेरे चुनाव लड़ने से उन्हें क्या परेशानी मुझे पता नहीं लेकिन वाइस्चारिक मद्वेद तो हमारे है निश्यत रूप से बीजे की पी की जो अपनी आइडियोलोजी है उनकी है हमारी अपनी आइडियोलोजी है हम धर्म प्रेक्सता छोड़ नहीं स सकते ये पॉलिटिकल एडियस्मेंट है दादा ने भी कहा कि वैस्चारिक हमारे मद्वेद है पॉलिटिकल एडियस्मेंट के तहद कुछ चीजे हुई होंगी लेकिन हमारी पार्टी साहूप फुले अमवेड करकी विचार जारा को कभी नहीं चोड़ सकती अब किसका दु दूसरी तरफ अजीद गुट ने कहा कि गटबंधन पर इसका कोई असर नहीं पड़ेगा इस पर इतना चिंदे जी जावब दे क्योंकि वो दाउद के पार्टनर को गले नहीं मिल सकते थे किसी जो दाउद से संबंद उसके बाजु में नहीं बैठ सकते थे फिर इक्बाल मिर्ची का क्या हुआ फिर अदाउद के पार्टनर का क्या हुआ यह इतना चिंद जावब दे क्योंकि यह सारी जो बाते उन्होंने की थी तब भी हमें विश्वास है कि हमारे प्रत्याशी वहां से बहुत अच्छे मतों से चुनाव जीतेंगे और इस पे हमारे गठवंदन में उनके इस नेड़ने का कोई भी प्रतिकूल प्रभाव नहीं पड़ेगा, महायुती का गठवंदन यथावत रहेगा और हम पूरी शक्ति के साथ महारास के महारास में फिर से महायुती की सरकार बनाएंगे मही उद्व गुट ने कहा कि जिसका अब तक बीज़पी वाले विरोध कर रहे थे अब उसका ही प्रचार करेंगे तो बीज़पी ने शिंदे गुट के सुरेश पाटल को आधिकारिक उमीदवार बताया अब तो हारी रहे हैं अपने चरित्र को क्यों खराब कर रहे हैं बीज़ेपी वाले आपको शरम नहीं आती आप नवाब मलिक जैसे एक देश द्रोही को टिकट दे रहे हैं यह नो अजीद पवार नवाब मलिक का इस विश्य पे समर्तन नहीं कर सकते हैं मायूती शिवसेना ने बुलेट पार्टिल को अपना अधिकृत उमीदवार घोशित किया है एक और हम अबु आदमी जो वोट जियाद के समर्तक है उनको हराएंगे और दूसरी और आतंकवाद के एक पार्ट इन पार्चल नवाब मलिक को पराभूत करेंगे झाल झाल झाल